Case studies, case studies, case studies. Case studies को हमने business studies के सब्जेक्ट में एक बहुत बड़ा हवा बना के रखा है कि case studies तो हमें समझ ही नहीं आती है या case study के कारण हम business studies में अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं। तो ये प्रॉब्लम अब आपको नहीं होगी, क्योंकि हम कुछ गलतियां ऐसी हैं जो हम पूरे साल करते हैं और फिर एंड में बोलते हैं कि case study तो बनी ही नहीं, या फिर कुछ ऐसा आंसर लिख के आते हैं जब मार्क्स नहीं मिलते तो सोचते हैं कि अच्छे खासे आंसर के भी मार्क्स क्यों नहीं मिले। तो आगे से आपके साथ ये नहीं होगा। अगर आप कुछ टिप्स पूरे साल फॉलो करेंगे तो आप case studies बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे और आपकी ये प्रॉब्लम जो business studies में आपको मार्क्स स्कोर करने से रोकती है वो सॉल्व हो जाएगी। So hello and welcome back to Step Up Academy. मैं हूं Khushi Bhatnagar, आपकी business studies एजुकेटर। और ये जो प्रो टिप्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं रिलेटेड टू case studies, ये आप सभी के लिए बहुत बहुत बहुत
जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं टिप नंबर वन से। टिप नंबर वन ये है कि आपको हमेशा से कीवर्ड्स मार्क करते हुए चलना है। अब आप बोलोगे मैम कीवर्ड्स क्या होते हैं, तो जब आप मेरे साथ business studies पढ़ोगे तब तो मैं आपको अलग से कीवर्ड्स बताऊंगी ही कि ये इस चैप्टर में, ये इस टॉपिक का कीवर्ड्स हैं, ये आप मार्क करते चलिए। अब मार्क करने के दो पैटर्न होते हैं, या तो आप अच्छे से नोट्स बना लें हर एक चीज़ के, हर एक चैप्टर के, हर एक टॉपिक के, और उसमें अलग से कीवर्ड्स को मार्क कर लें, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि जब आप रीड करते हैं, जैसे आप मेरे साथ पढ़ेंगे तो जब भी आप पढ़ें तो जो मैं कीवर्ड्स बताऊं वो आप अलग से मार्क करते हुए जाएं। ये दोनों ही चीज़ें आपको बहुत हेल्प करेंगी, क्योंकि अक्सर आप जब ये करोगे और फिर एक आध दो case studies मेरे साथ सॉल्व करेंगे तो आप ये देखोगे कि जो कीवर्ड्स मैंने मार्क कराए थे वही की आपको कीवर्ड्स मिलेंगे उन case studies में यूज हुए हुए। तो अगर हमें कीवर्ड्स पता रहेंगे तो हम बहुत इजीली वो case study को रिलेट कर पाएंगे विद द टॉपिक और इजीली आप आंसर दे पाओगे। ओके, नेक्स्ट जो बहुत बड़ी गलती हम करते हैं case study को सॉल्व करते टाइम, यानी कि प्रो टिप नंबर टू, कि आपको जब भी case study मिले तो पूरा पैराग्राफ पढ़ने से पहले, क्योंकि एक लंबी चौड़ी कहानी लिखी है उसमें आपके लिए, तो कहानी तो हम पढ़ेंगे ही, पर उससे पहले कुछ सब पॉइंट्स दिए होते हैं नीचे, उन सब पॉइंट्स में ही आपसे पूछा जाता है। तो जो पूछा गया है पहले वो पढ़ना है आपको कि पूछा क्या गया है, और उसके बाद last line of the question पढ़ना है, फिर आपको पूरी कहानी पढ़नी है। ये आपको टॉपिक रिलेट करने में बहुत बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। ठीक है, तो आगे से जब भी case study सॉल्व करें ये टिप जरूर प्रॉपरली फॉलो करें। ठीक है, टिप नंबर थ्री आपकी ये है कि सिचुएशन को पहले समझें। हमेशा हम क्या करते हैं, case study रीड करना स्टार्ट करते हैं, ब्ला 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 ब्ला, और उसके बाद हम ये सोचने लगते हैं कि कौन से चैप्टर से रिलेट कर रहा है या ये कौन से टॉपिक की है। ये दिमाग नहीं लगाते कि पूछा क्या गया है। अरे भाई सिचुएशन क्या है जो उस क्वेश्चन में आपसे पूछी गई है। अगर हम सिचुएशन को समझेंगे या वो सिचुएशन को अपने ऊपर रखेंगे तो आपको कभी भी case study सॉल्व करने में दिक्कत नहीं जाएगी।
जैसे ही आप सिचुएशन का आंसर निकालेंगे वैसे ही आपको टॉपिक से ऑटोमेटिकली वो रिलेट हो जाएगा। तो हमेशा सिचुएशन को समझें, शुरू से क्वेश्चन पढ़ के तुरंत रिलेट करना स्टार्ट ना करें। टिप नंबर फोर आपकी ये है, last but not the least, कि आपको कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं पहले से ही बता दूंगी जिसमें से case study आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, तो उसके आपको नोट्स प्रॉपरली बनाने हैं, कीवर्ड्स प्रॉपरली मार्क करने हैं, सो दैट उसमें से तो आनी है case study, तो वहाँ से मार्क्स आपका स्किप नहीं होना चाहिए। तो ये जो फोर टिप्स हैं ये हम फॉलो करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर बताऊंगी कि ऐसे कौन से चैप्टर्स हैं जहाँ से मोस्ट एक्सपेक्टेड आपकी case studies आ सकती हैं। ओके, और, और भी कोई क्वेश्चन अगर आप जानना चाहते हैं रिलेटेड टू case study तो आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ठीक है, तो हम मिलेंगे विथ नेक्स्ट वीडियो। और उसके साथ साथ अगर आप इलेवेंथ ट्वेल्थ के किसी भी चैप्टर में कंफ्यूज हैं या पढ़ना चाहते हैं तो आप तुरंत सब्सक्राइब करें Step Up Academy को, so that we can meet in our next video. Till then stay tuned.